हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 39 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये worksheet 24 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet lesson article a and the part 2। The defined article the, we use the with. हमने पिछली वर्कशीट में ए और एन का यूज़ सीखा था कि कहाँ पे ए और एन का यूज़ किया जाता है। आज हम सीखेंगे कि दा का कहाँ कहाँ पर यूज़ किया जाता है। सिंगुलर और plural noun when it is clear obvious which person और थिंग वर आर टॉकिंग अबाउट। मतलब जब बहुत कुछ क्लियर होता है उसी समय हम क्या करते हैं, दा का यूज़ करते हैं। जैसे कि there is a lamp in my bedroom, we mention the lamp for the first time. देखो क्या कहते हैं, अगर हम लैंप की बात करते हैं, स्पेशली हम लैंप की बात, हमने क्या कहा, there is a lamp in my bedroom, मेरे बेडरूम में एक लैंप है। लेकिन अगर हम लैंप को स्पेशल दिखाना होता है, हमें किसी चीज़ को स्पेशल दिखाना होता है, तब हम वहाँ पे दा का यूज़ करते हैं। The lamp is the next to the desk, जो लैंप है वो डेस्क के नेक्स्ट में है। Anything which is definitely immediately, कुछ इमीडिएटली हमको दिखाना हो। We watch the new, new cartoon movie last night, भी हमने कुछ अच्छा देखो, we watch the new cartoon movie, मतलब जो कार्टून मूवी है स्पेशल है और कुछ नया है ना, वो हमने देखा है। Musical instrument, violin, guitar, drum, flute and को, जहाँ पे वॉयलन कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है वहाँ पे हम यूज़ करते हैं दा का। She plays the piano, वो पियानो को प्ले करती है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट देखो, समथिंग दैट इज यूनिक और देयर इज ओनली वन, जब कुछ एक ही हो सिंगुलर, जैसे कि the sun, the moon, the internet, जो एक ही हो, द अर्थ, है ना, जहाँ पे जो स्पेसिफाइड चीज़ हो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, दा का यूज़ करते हैं। The name of river, sea, ocean, mountain range and desert, इनके लिए हम क्या इसका यूज़ करते हैं। जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं ना, देखो दा इंपॉर्टेंट मान लो, दा बड़ी बड़ी चीज़ों के लिए, हैवी चीज़ों के लिए आता है, ठीक है। तो दा का यूज़ कहाँ पे होता है, जैसे the Ganga, the Arabian sea, the Himalayas, the Sahara desert, जो क्या है बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उनके लिए हम क्या करते हैं, दा का यूज़ करते हैं। जो सिंगुल, एक ही सिंगुलर ही है, जैसे कि सिंगल फॉर्म में है, सन, मून, अर्थ, नेपट्यून, है ना, ये सब यहाँ पे क्या हो जाएगा, दा का यूज़ हो जाएगा। कोई डायरेक्शन बतानी है, the west, the south east, the north west, इन जगह पे हम किसका यूज़ करते हैं, दा का यूज़ करते हैं। सबसे मतलब समझो कि दा क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, बड़ी बड़ी चीज़ों के लिए आता है। इसके अलावा डायरेक्शन बताने के लिए आता है, सन मून के बारे में ऐसी कोई एक ही चीज़ हो अर्थ पर उसके बारे में आता है, अर्थ के लिए आता है, या sea, ocean, river, mountain, river, desert दिया गया हो इसके बारे में आता है, इंस्ट्रूमेंट के बारे में आता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, इन्हें हमें सॉल्व करना है। Choose the correct option A, an और द। अब तीनों ही ए, एन और दा का, एन का यूज़ कब करते हैं हम, याद करो बेटा, हमने पिछली वर्कशीट में देखा था ए ई आई ओ यू, जब ये दिया जाता है, वोवल्स दिए जाते हैं या अ की साउंड आती है ना, जैसे कि हमने क्या देखा था अंकल, है ना, ऐसी जगह आंट, इसकी जगह हम क्या यूज़ करते हैं, हम यहाँ पे यूज़ करते हैं एन का, ठीक है। ए हमने देख ही लिया था, अब हमने दा देख लिया। तो आइए इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो बेटा क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि मैंने अपना एक न्यू चैनल बनाया है, Today Masti करके चैनल। वो चैनल एंटरटेनमेंट बेस्ड है, स्टडी बेस्ड नहीं है, आप लोगों के लिए नहीं है, लेकिन आपके घर में बड़े हैं या उन लोगों के लिए है। तो प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो प्लीज़ बच्चे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो आइए करते हैं इसे सोल्व। देखिए सबसे पहले all dash student were present, तो ऑल द स्टूडेंट मतलब एक स्टूडेंट की बात हो रही है। जब हम, आपको याद होगा एक का जब एक की बात करते हैं एक की, तब हम ए या एन का यूज़ करते हैं ना, तो क्या हो जाएगा, all the student were present, कि सारे स्टूडेंट प्रेजेंट थे। द डैश मून, मून का देखो मून से पहले हमेशा क्या आएगा, सन मून अर्थ से पहले क्या आएगा, the. The moon is shining, moon shining कर रहा है इन द स्काई, स्काई क्या है, एक ही है ना, तो in the sky. Question number three, I think dash man over is very ill. भाई मुझे लग रहा है, आई थिंक कि मैं सोचता हूँ कि जो मैन है वो बहुत इल है, तो उस मैन के बारे में स्पेशल बात बताई जा रही है ना, तो the man over there is ill, he can't stand on his feet, वो अपने पैरों पर खड़ा भी नहीं हो पा रहा है। I watch dash the video had you sent me, तुमने मुझे जो वीडियो मतलब कुछ खास भेजा है ना, तुमने मुझे जो वीडियो सेंड किया है वो मैंने देख लिया, तुमने मुझे जो वीडियो सेंड किया है वो मैंने देख लिया। She was wearing a beautiful dress when she met her sister, उसने एक सुंदर सी ड्रेस पहनी थी जो वो अपनी जब अपनी सिस्टर से मिल रही थी, ठीक है। She is a nice girl, वो एक अच्छी लड़की है। Do you want to go dash restaurant where we first met, अब देखो रेस्टोरेंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है भाई, हम क्या do you want to go, क्या तुम वहाँ पे जाना चाहोगे जिस रेस्टोरेंट में हम फर्स्ट टाइम मिले थे, तो do you want to go the restaurant where we first met. He is an engineer, तो देखो वोवल है तो ई आया है तो क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। He is an engineer, he is an engineer. Nine number देखते हैं, the dash topic we are reading very interesting. The topic, देखो टॉपिक इंटरेस्टिंग ना, यहाँ पे टॉपिक क्या है, इंटरेस्टिंग है, तो टॉपिक कुछ खास है तो हम लिखेंगे the topic we are reading is very interesting. Question number ten, I saw dash old, O आया तो क्या आ जाएगा, एन आएगा। I saw an old man in the street, street अब क्या हो गया यहाँ पे कुछ खास है ना, तो स्ट्रीट पे मैंने एक ओल्ड मैन को देखा। द मोर यू वर्क, अगर तुम ज़्यादा वर्क करोगे द मोर यू गेन, जितना तुम ज़्यादा काम करोगे उतना तुम गेन करोगे। Twelve, he came here an hour ago, वो एक घंटे, देखो एच है ना लेकिन अ की साउंड आ रही है ना, तो कि वो एक घंटे पहले यहाँ पर आया था। तो ये है आज की वर्कशीट। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.